क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में लाल रक्त कणिकाएँ कितने दिन तक जीवित रहती हैं? आंसर हो जाएगा 120 दिनों तक। मनुष्य के शरीर में जो लाल रक्त कणिकाएँ होती हैं, जिनको कि आरबीसी कहा जाता है, रेड ब्लड कार्पल्स, ये मनुष्य के शरीर में कितने दिन तक रहती हैं? 120 दिनों तक जीवित रहती हैं। 120 दिन के बाद इनका जो डेथ होता है वह कहाँ पर होता है? स्प्लीन में, जिसको कि हम लोग प्लीहा भी बोलते हैं। अब इनका डेथ जो होता है स्प्लीन या फिर प्लीहा में होता है, तो यहाँ पर क्या होते हैं, बहुत सारे ब्लड जो होते हैं वो एकत्रित हो जाते हैं, जिसके कारण स्प्लीन या प्लीहा को ब्लड बैंक भी कहा जाता है। आरबीसी का ब्लड बैंक कहा जाता है स्प्लीन और प्लीहा को, या फिर आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, क्योंकि ये यहाँ पर इनकी डेथ होती है। तो ये 120 दिनों तक हमारे शरीर में जीवित रहते हैं। 120 दिन के बाद नए लाल रक्त कणिकाएँ हमारे शरीर में बनना चालू हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो जो विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत है इसको किसके द्वारा दिया गया था? ह्यूगो डी ब्रिज के द्वारा इसको बताया गया था, विकास के उत्परिवर्तन का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? आंसर है डंक में। जो बिच्छू का विष होता है वो उसकी डंक में प्रेजेंट रहता है, जिसके कारण जब बिच्छू डंक मारती है तो वो विष क्या होता है, हमारे शरीर में प्रवेश कर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉर्क किस पेड़ से प्राप्त होता है? तो जो कॉर्क होते हैं वो किससे प्राप्त होते हैं? क्वेरकस पौधे से प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकाले जाते हैं? आंसर है वाष्पोत्सर्जन। तो पेड़ पौधे में जो आवश्यकता से अधिक जल होते हैं उसको वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया के द्वारा बाहर निकाल देते हैं। पौधे जितनी आवश्यकता होती है उसको रखते हैं, फिर जो एक्स्ट्रा होती है वो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया के द्वारा बाहर निकल जाती है। और पेड़ पौधे जो होते हैं पानी को कहाँ से लेता है? तो वो मिट्टी में मौजूद जो पानी होती है उसको कैपिलरीज के द्वारा जड़ जो है वो लेता है, और इन जड़ से पौधे के विभिन्न भागों तक जल को पहुंचाने का काम कौन करता है? जाइलम करता है। पेड़ पौधों में दो ऊतक पाए जाते हैं, एक होता है जाइलम ऊतक और दूसरा होता है फ्लोएम ऊतक। ये क्या होती है? संवहन ऊतक होती है। संवहन ऊतक मतलब संवहन करने वाला या गति करने वाला। तो क्या हो गया, जड़ से पौधे के विभिन्न भागों तक जल को पहुंचाने वाला जो ऊतक है वह कौन सा है? जाइलम ऊतक है।
और यहीं पे बात बोले फ्लोएम ऊतक की, तो फ्लोएम क्या करता है? फूड को, खाना को पहुंचाने का काम करता है। तो तीन चीज़ें याद रखनी है। जो जड़ होती हैं वो मिट्टी से पानी को कैपिलरी के द्वारा लेती हैं, और जो जड़ से पानी पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचती है वो जाइलम ऊतक के द्वारा पहुंचती है, और जो खाना होता है वह फ्लोएम ऊतक के द्वारा पहुंचता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव की सबसे बड़ी पाचन ग्रंथि कौन सी होती है? तो मनुष्य की सबसे बड़ी जो ग्रंथि होती है वो कौन सी होती है? लीवर होती है। और यहीं पे आपसे पूछ लेता कि मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है, तो हम क्या लगाते? थायराइड ग्रंथि लगाते, क्योंकि वो हमारे शरीर की अंतःस्रावी ग्रंथि होती है और सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है। एक क्वेश्चन और बनता है इससे, मानव की सबसे बड़ी अंग पूछे, अंग या ऑर्गन, तो वो क्या हो जाएगी? हमारी स्किन हो जाएगी, क्योंकि वो एक अंग है, ग्रंथि नहीं है। ठीक है, ग्रंथि सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत है। और सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि थायराइड ग्रंथि, और सबसे बड़ा अंग स्किन हो जाएगा या फिर त्वचा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का कौन सा अंग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? तो हमारे मानव शरीर की जो मस्तिष्क है, ब्रेन है, यही अल्जाइमर रोग क्या करता है? ब्रेन को प्रभावित करता है, इसी को इफेक्ट करता है। नेक्स्ट है, किसके दूध में वसा की सर्वत्र मात्रा रहती है? तो किसके दूध में वसा जो होता है, फैट होता है, वो सबसे अधिक पाया जाता है? रेनडियर। इनकी जो मिल्क होती है इसमें जो फैट होता है, वसा होता है, सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर की में उरोस्थि को कहाँ पाएंगे? तो मानव शरीर में जो उरोस्थि पाई जाती है वो कहाँ पर पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है। उरोस्थि जांघ में पाई जाती है। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े पाए जाते हैं? तो कितने जोड़े पाए जाते हैं? बारह जोड़े पाए जाते हैं। लेकिन यहीं पे बोले कि मनुष्य के शरीर में कितनी पसलियाँ पाई जाती है, तो जोड़े अभी बोला है तो बारह इंटू टू कर देंगे तो टोटल ट्वेंटी फोर पाया जाता है और जोड़े में बारह पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो जीवाणु की खोज सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था? लुएन हॉक के द्वारा किया गया था। एंटोनी लुएन हॉक के द्वारा जीवाणु की खोज सबसे पहले की गई थी। यहीं पे आपसे पूछता है कि विषाणु की खोज सबसे पहले किसने की थी, तो विषाणु की खोज सबसे पहले की थी इवानोव्स्की ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? तो जो मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है वह कितना होता है? 120/80। ये स्वस्थ मनुष्य का ब्लड प्रेशर होता है वो इतना होना चाहिए। 120 जो होता है सिस्टोलिक और 80 जो होता है डायस्टोलिक होता है। 120 जो छोड़ता है हमारा हृदय प्रेशर लगाता है उस समय कितना होता है? 120 होता है। और जब रिलैक्स की कंडीशन में रहती है तो 80 रहता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें एंजाइम नहीं होते हैं? एंजाइम किसमें नहीं होते हैं? जो विषाणु होते हैं उसमें एंजाइम नहीं होते हैं, लेकिन विषाणु में क्या पाए जाते हैं? प्रोटीन्स पाए जाते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है, जड़ से प्राप्त होने वाला मसाला। जंपिंग जीन का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? तो जो जंपिंग जीन है इसका जो सिद्धांत है वह किसके द्वारा किया गया, दिया गया था? बारबरा मैलिकटॉन के द्वारा। बारबरा मैलिंगटॉन के द्वारा जंपिंग जीन का जो सिद्धांत है उसको दिया गया था। नेक्स्ट है, प्रतिजैविक एम्पीसिलिन क्या है? तो जो एम्पीसिलिन है वो अर्ध संश्लेषित दवा होता है। नेक्स्ट है, यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक होता है? जो यूरिया और रक्त होता है वह कहाँ पर अलग-अलग होते हैं? वो हमारी किडनी में अलग-अलग होते हैं, जिसको कि गुर्दा भी बोला जाता है। यहाँ पर यूरिया और जो ब्लड होते हैं वो अपनी अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेते हैं। नेक्स्ट है, उच्च रक्तचाप की अवस्था को क्या कहा जाता है? जब उच्च रक्तचाप हो जाता है उस अवस्था को बोला जाता है हाइपरटेंशन। क्या बोला जाता है? हाइपरटेंशन। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? तो सबसे बड़ा जीवित पक्षी है वह है शुतुरमुर्ग। नेक्स्ट है, घटपर्णी के किन भागों में कौन सा एक कीट घट में रूपांतरित होता है? तो वो कौन से भाग में है? घटपर्णी के अनुपर्ण भाग में जो होता है एक घट के रूप में रूपांतरित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेफड़े का जो आकार रहता है वो क्या होता है? तो हमारे फेफड़े का जो आकार रहता है वो क्या होता है? शंकु आकार का होता है, शंकु आकार होता है। और जो हमारा फेफड़ा होता है वो क्या होता है? प्लोरा से ढका हुआ होता है।
नेक्स्ट है, किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? तो जो कवक होते हैं उनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, लेकिन जो शैवाल होते हैं उनमें क्लोरोफिल पाया जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? तो ये क्या हो, हैजा रोग है जो एक जीवाणु के द्वारा होने वाला रोग है। नेक्स्ट है, मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जो मांसपेशी का अध्ययन करते हैं उसकी स्टडी को कहा जाता है मायोलॉजी। अब जो कवकों की अध्ययन होती है उसको कहा जाता है माइकोलॉजी। और शैवालों की जो कोशिका अध्ययन होता है, शैवालों का जो अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। तो इन तीनों में ही कंफ्यूजन होता है। मांसपेशी को कहा जाता है मायोलॉजी, कवकों के अध्ययन को कहा जाता है माइकोलॉजी और शैवालों के अध्ययन को कहा जाता है फाइकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक कौन हैं? तो जो द्विनाम पद्धति दिया गया था वो उसके प्रतिपादक कौन है? कार्ल लीनियस है। नेक्स्ट है, जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होती है? तो ये विषाणु वायरस के द्वारा उत्पन्न होने वाला रोग है। नेक्स्ट है, जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? तो जापान में एंडोकार्पन एक लाइकेन है, इनको सब्जी के रूप में खाया जाता है वहाँ। नेक्स्ट है, मुर्गी की कौन सी नस्ल दुनिया में सबसे अधिक अंडे देने वाली है? तो स्वैगलैंड लेग हार्न जो है, स्वैग लेग हार्न ये सबसे अधिक अंडे देने वाली मुर्गी की नस्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किडनी की समस्या के रोगियों के अपोहन जिसको कि डायलिसिस कहा जाता है, इसकी प्रक्रिया में कौन से तत्व का प्रयोग होता है, सम्मिलित है? तो इसमें विसरण की क्रिया होती है। जब डायलिसिस किया जाता है तो उस समय विसरण की प्रक्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीबिया नामक हड्डी कहाँ पर पाई जाती है? आंसर हो जाएगा टांग में। जो टीबिया और फीबिया है वो दोनों हड्डी कहाँ पर पाई जाती है? हमारी टांगों में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? तो वेल की जो हार्ट होती है उसमें चार चैम्बर होते हैं और जो मानव होते हैं, मनुष्य होते हैं, उनके भी हार्ट के चार चैम्बर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जीव विज्ञान जो शब्द है उसको किसके द्वारा दिया गया है? अरस्तु के द्वारा दिया गया है।
नेक्स्ट है, एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना चाहिए? तो एक काम करने वाली महिला को प्रतिदिन 45 ग्राम जो है वो प्रोटीन लेना चाहिए। नेक्स्ट है, द्विनिषेचन पादप वर्ग का एक खास लक्षण क्या है? तो जहाँ पर द्विनिषेचन पादप होता है उस वर्ग का एक खास लक्षण होता है किसका? आवृत्ति बीज के वर्ग का। जितने भी आवृत बीजी होते हैं उनमें द्विनिषेचन होता है। नेक्स्ट है, किस अम्ल की उपस्थिति मानव पेट में होती है? तो कौन सी अम्ल पाई जाती है हमारे आमाशय में, पेट में पाई जाती है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ये हमारे जो भी खाना होते हैं, भोजन होते हैं, उसको अम्लीय बनाने का काम करती है और पाचन में सहायता करती है। नेक्स्ट है, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किस किसकी थी? तो जो ग्रीन हाउस गैस है उसकी संकल्पना या फिर उसकी जो थ्योरी थी वह किसके द्वारा दिया गया था? जोसेफ फ्रॉरियर के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? आंसर है आठ पॉइंट एट सेकेंड। तो जो मनुष्य का हृदय है वो एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। तो आप लोग यहाँ से निकाल भी सकते हैं, जैसे एक minute equal to seventy two times होता है और एक मिनट को हम लोग क्या लिख सकते हैं? साठ सेकेंड लिख सकते हैं और सेवेंटी टू। तो यहाँ पर बोला है कि एक बार धड़कने में, तो सिक्सटी डिवाइड बाई आप सेवेंटी टू कर देंगे तो आंसर मिल जाएगा लगभग पॉइंट एट सेकेंड में एक बार धड़कता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पके हुए अंगूरों में क्या होता है? तो जो पके हुए अंगूर होते हैं वो मीठी होती है और उसमें क्या पाया जाता है? ग्लूकोज पाया जाता है। नेक्स्ट है, किस देश को दुनिया का शर्करा कटोरा कहा जाता है? आंसर है, आंसर हो जाएगा यहाँ पर क्यूबा। क्यूबा को शर्करा का देश कहा जाता है, शर्करा का कटोरा कहा जाता है। नेक्स्ट है, कैंसर एक जानलेवा बीमारी है, क्यों? इसमें जो जैविक अंग होते हैं वो हमारे नष्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में किस अंग को रक्त आरक्षण बैंक कहा जाता है? तो मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में समझाया था कि जो स्प्लीन या तिल्ली बोला जाता है या प्लीहा बोला जाता है, इसमें जो आरबीसी रहती है वो 120 दिन तक जीती हैं और उसके बाद उनका डेथ जब होता है तो वो कहाँ पर होता है? यहीं पर होता है, प्लीहा या स्प्लीन या तिल्ली में। इसको आरबीसी का कब्रिस्तान भी बोला जाता है और साथ में रक्त आरक्षण बैंक कहा जाता है, ब्लड बैंक कहा जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त जो होता है वो जमा कहाँ पर होता है? तो जो पित्त होता है वो इसका स्टोरेज या फिर जमा बोल दें वो कहाँ पर होता है? पित्ताशय में होता है। लेकिन आपसे पूछे कि पित्त बनता कहाँ पर है, तो कहाँ पर बनता है? लीवर में बनता है, ठीक है, लीवर में बनता है। उसके बाद वो बहती हुई, स्राव करती हुई कहाँ पर आ जाती है? पित्ताशय में आ जाती है और पित्ताशय में स्टोरेज रहती है। जब हमारी बॉडी को इसकी ज़रूरत रहती है तब ये रिलीज होती है। नेक्स्ट है, पोलियो का पहला प्रभावशाली टीका किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो जो पोलियो का टीका है उसको जोनास ई साल्क के द्वारा तैयार किया गया था। और जो मलेरिया है, मलेरिया के टीके का जो है उसको किसके द्वारा बनाया गया था? रोनाल्ड रॉस के द्वारा बनाया गया था। तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना है। पोलियो के लिए जो टीका बनाया गया था वो किसके द्वारा था? जोनास ई साल्क। और मलेरिया के लिए रोनाल्ड रॉस के द्वारा। उसी तरीके से जो चेचक होती है उसकी टीके की जो खोज की थी उसको क्या गया था? एडवर्ड जेनर। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी। और उसी तरीके से एक होता है रेबीज, तो रेबीज जो होता है वो कुत्ते के काटने से होता है और उसके टीके की खोज की थी फ्लेमिंग ने, लुइस पाश्चर के द्वारा, ठीक है, लुइस पाश्चर के द्वारा रेबीज के टीके की खोज की गई थी। मनुष्य के शरीर का सबसे दृढ़ भाग कौन सा होता है? तो हमारी दांत की जो सबसे ऊपरी परत रहती है जिसको कि इनामिल कहा जाता है, वो सबसे दृढ़ भाग होता, सबसे कठोर भाग होता है। नेक्स्ट है, मिर्गी की औषधि किस लाइकेन से प्राप्त होती है? तो जो मिर्गी होती है उसकी औषधि परमेलिया और लाइकेन से प्राप्त होती है। परमेलिया एक लाइकेन है, इसी से जो मिर्गी की दवा है उसको बनाया जाता है। नेक्स्ट है, एगमार्क क्या है? तो एगमार्क क्या होता है? एगमार्क का प्रयोग करने वाली वस्तुएं जैसे अंडे, दूध, घी आदि की क्वालिटी गारंटी की मोहर लगाते हैं। इनकी क्वालिटी कैसी है इसके लिए वो मोहर लगाता है एगमार्क। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? तो जो पेड़ पौधे पर्णहरित के लिए उपयोग में करते हैं तो वह सूर्य की रोशनी के कौन सी किरणों का उपयोग करते हैं? तो सूर्य की रोशनी की जरा जो जो किरणें होती है उसका उपयोग अधिकतर पर्णहरित में करता है। नेक्स्ट है, स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो स्पर्मोलॉजी में जितने भी बीज होते हैं, जितने सीड्स होते हैं, उनका अध्ययन कहा जाता है स्पर्मोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पादप रोग जीवाणु के कारण होता है? तो गेहूं का डुंडू, गेहूं का टुंडू रोग जो होता है वो जीवाणु के द्वारा होने वाला रोग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो जो वनस्पति सर्वेक्षण है उसका मुख्यालय है कोलकाता में, और कोलकाता कहाँ पर पड़ता है? वेस्ट बंगाल में पड़ता है। और आपके लिए एक क्वेश्चन है, अर्ली ब्लाइट जो रोग होता है वो कौन सी चीज़ में होने वाला रोग है? आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटीबॉडी का निर्माण किससे होता है? तो जो हमारे शरीर में एंटीबॉडी बनते हैं, यानी किसी रोग से लड़ने की जो क्षमता बनती है वह कहाँ पर बनता है? लिम्फोसाइट में बनता है। लिम्फोसाइट्स किसका भाग होता है? डब्ल्यूबीसी का भाग होता है। डब्ल्यूबीसी और आरबीसी दो कणिकाएँ होती हैं हमारे शरीर में। तो आरबीसी तो होता है कि हमारे जो ब्लड के लिए जिम्मेदार होता है, ब्लड को फैलाने के लिए, और जो डब्ल्यूबीसी होता है, जो डब्ल्यूबीसी क्या करते हैं, हमारे शरीर में कोई भी रोग होती है उससे लड़ने की क्षमता जो है वो उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायनासोर क्या थे? डायनासोर क्या थे? एक मेसोजोइक सरीसृप थे। नेक्स्ट, कपड़े को स्याही और जंग के धब्बे छुड़ाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो कपड़े में जब स्याही या जंग के धब्बे लग गए हो तो उसको छुड़ाने के लिए हम लोग ईथर का उपयोग करते हैं, और एक एसिड का भी उपयोग किया जाता है, ऑक्सैलिक एसिड का। ऑक्सैलिक एसिड किस में पाया जाता है? टमाटर में पाया जाता है। इनका भी उपयोग क्या किया जाता है? कपड़ों के जो स्याही होते हैं या धब्बे लग गए होते हैं जंग के, उसको छुड़ाने के लिए या तो ईथर का उपयोग करते हैं और साथ में जो ऑक्सैलिक एसिड रहता है उसको ही उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग नहीं है? तो सामने वाले जो चपटे दांत होते हैं वो हमारे अवशेषी अंग नहीं होते हैं। अपेंडिक्स जो होता है वो हमारे शरीर का क्या होता है? एक अवशेषी अंग होता है। अवशेषी अंग उसे कहा जाता है जो हमारे शरीर में ज़्यादा उपयोग में नहीं लाया जाता है। नेक्स्ट है, कुछ पादप निषेचन के बिना फल उत्पादन करते हैं, इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? अनिषेक फलन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवहनी पौधे में पानी ऊपर किससे जाता है? तो मैंने आपको बताया था कि जो संवहनी पौधे होते हैं उसमें जो पानी होती है वो पौधों में जाइलम टिश्यू के द्वारा जाता है। जो जड़ होती है वो पानी तो मिट्टी से ले लेती है कैपिलरीज के द्वारा, फिर जड़ों में जो पानी इकट्ठा रहता है वो जाइलम टिश्यू के द्वारा पौधे के विभिन्न भागों तक उनकी शाखाओं में पहुंचती है।
नेक्स्ट है, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पकता है? तो प्रेशर कुकर में खाना जल्दी इसलिए पक जाता है क्योंकि बढ़ा हुआ प्रेशर उबलन बिंदु या क्वथनांक को बढ़ा देता है। ठीक, अब उसमें प्रेशर कुकर में पूरी ढक्कन बंद रहती है तो उसमें जो भी भाप बनती है वो वहीं रहती है, जिसके कारण वो भाप बाहर नहीं जा पाती और वहाँ पर प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है और दबाव बढ़ जाने के कारण उसके क्वथनांक बिंदु को वो बढ़ा देता है और जल्दी बन जाती है खाना। नेक्स्ट है, तारपीन प्राप्त किया जाता है किससे? तो जो चीड़ के पौधे होते हैं उससे तारपीन को प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, मधुमक्खी का डंक रूपांतरण है अंड निक्षेपक का। नेक्स्ट है, किस वर्ग के पौधे में बीज बनते हैं परंतु बीज नग्न रूप में पौधे पर लगे हुए होते हैं? तो ये क्या हो जाएगा? जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म में बीज बनते हैं लेकिन इनका जो बीज रहता है उनमें आवरण नहीं पाया जाता है, और जिसमें आवरण नहीं पाया जाता है उसको क्या बोला जाता है? अनावृत बीजी पाया जाता, अनावृत बीजी कहा जाता है। और जिन बीजों में आवरण पाया जाता है उसको क्या कहा जाता है? आवृत बीजी कहा जाता है। क्वेश्चन है, डॉक्टरों के द्वारा प्रयुक्त शब्द सी ए टी स्कैन का क्या अर्थ है? तो इसका फुल फॉर्म होता है computerised axial tomography. Computerised axial tomography C A T का फुल फॉर्म है, जो कि मेडिकल रिलेटेड है। नेक्स्ट है, चमड़ा किससे निकाला जाता है? तो जो चर्म होते हैं उससे चमड़ा जो है वह निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली क्या होती है? जो हमारा ब्रेन होता है, मस्तिष्क होता है, उसकी जो होती है परत होती है, झिल्ली होती है, तो उसकी जो सबसे बाहरी झिल्ली होती है उसको कहा जाता है ड्यूरामीटर, और जो आंतरिक होती है उसको कहा जाता है पायरोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवशोषित भोज्य पदार्थ को प्रोटोप्लाज्म में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो जो अवशोषित भोज्य पदार्थ होते हैं उनको प्रोटोप्लाज्म में बदलने की जो प्रक्रिया होती है वह कहलाती है एसिमिलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनोस्मिया किसे कहते हैं? एनोस्मिया कहा जाता है घ्राण संवेदना की कमी। घ्राण संवेदना मतलब जो हम सूंघते हैं, जैसे कोई भी खाना रहता है उसको हमने सूंघ करके भी पहचान कर सकते हैं, तो उस सूंघने की जो संवेदना है उसमें कमी आ जाना क्या कहलाता है? एनोस्मिया कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन किसका घटक होता है? तो हीमोग्लोबिन जो होता है रेड ब्लड सेल आरबीसी का एक घटक होता है।
नेक्स्ट है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो हमारी जो लार रहती है उसमें टायलिन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है? तो मैंने आपको बताया था जो पित्त होता है वो बनता कहाँ पर है? यकृत में या लीवर में, जिसको बोलते हैं बनता है। और ये स्टोर कहाँ पर होता है? तो स्टोर जो होता है वो होता है पित्ताशय में, लेकिन बनेगा कहाँ पर? यकृत में बनेगा, लीवर में बनेगा और जा करके पित्ताशय में स्टोर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मवेशियों के ऊपर वाले जबड़े में स्थायी कृंतकों की कुल संख्या कितनी होती है? तो उनमें जो स्थायी कृंतक होते हैं वो अनुपस्थित होते हैं। नेक्स्ट है, पक्षियों के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो पक्षियों के अध्ययन के विज्ञान को कहा जाता है ऑर्निथोलॉजी। वहीं पर जो फ्रूट्स होते हैं, फ्रूट्स के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी कहा जाता है। जो कवक होते हैं जितने भी, जो पर्ण नहीं पाया जाता है इसमें, हरित लवक नहीं पाए जाते हैं, कवक के अध्ययन को कहा जाता है माइकोलॉजी। जितने भी शैवाल्स होते हैं उनके अध्ययन को कहा जाता है फाइकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण जो टेबल नमक होता है उसको हम सोडियम क्लोराइड बोलते हैं। उसी तरीके से जो बेकिंग सोडा होता है उसको क्या बोला जाता है? तो जो बेकिंग सोडा होता है उसको हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट, इसका फॉर्मूला क्या होता है? N A H C O three. इसको सोडियम हाइड्रोकार्बोनेट भी बोला जाता है या सोडियम बाइकार्बोनेट बोला जाता है, जिसको कि जो इसका नाम होता है वो है बेकिंग सोडा। इसको खाने का सोडा भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, सबसे छोटी जीवित कोशिका कौन सी होती है? तो सबसे छोटी जो जीवित कोशिका होती है वो माइकोप्लाज्मा होती है, कवक द्रव्य की। नेक्स्ट है, वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा कर लेता है? तो हमारा जो लीवर होता है, यकृत होता है, वो क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट को जमा कर लेता है और किस रूप में जमा करता है? ग्लाइकोजन के रूप में जमा कर लेता है। नेक्स्ट है, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी हुई होती है? तो जितने भी कवक होते हैं उनकी स्टडी को हम माइकोलॉजी कहते हैं और इनकी जो कोशिका भित्ति रहती है वह किसकी बनी होती है? काइटिन व हेमीसेल्यूलोज की बनी हुई होती है। और जो पादप होते हैं उनकी कोशिका भित्ति किसकी बनी हुई होती है? तो जो पादप होते हैं उनकी कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी हुई होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? तो हमारे शरीर की जो सबसे छोटी ग्रंथि होती है वह होती है पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसको कि मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। जो हमारी जो पिट्यूटरी ग्रंथि है, मास्टर ग्रंथि होती है, वो एक नियंत्रण का काम करती है, इसलिए इसको मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। तो ये हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। और हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? वो है लीवर, या फिर इसको बोलते हैं हिंदी में यकृत। और आपसे पूछे कि मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो वह होती है थायराइड ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉशिंग मशीन का कार्य किस सिद्धांत पर आधारित है? तो हमारी जो वॉशिंग मशीन है जिसमें कपड़ा धोया जाता है वह किस सिद्धांत पर काम करता है? अपकेंद्रण के सिद्धांत पर काम करता है। दो तरीके के बल होते हैं, अभिकेंद्रण बल होता है, अपकेंद्रण बल होता है। अभिकेंद्रण बल क्या होता है? अंदर की ओर लगता है, और अपकेंद्रण बल क्या होता है? वो बाहर की ओर चीजों को फेंकता है। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी क्या होती है? जो हमारी पैरों की हड्डी होती है वो क्या होती है? खोखली होती है। नेक्स्ट है, निम्न मसालों में से फूल की कलियों से प्राप्त होने वाला मसाला कौन सा है? तो हम जानते हैं लौंग को हम लोग मसाले की कैटेगरी में रखते हैं, मसाले के रूप में उपयोग करते हैं, और ये फूल की कली से प्राप्त होने वाला चीज है। नेक्स्ट है, गोबर छत्ता किसके अंतर्गत आता है? तो ये मृत जीवी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा है? ई कोलाई बोला जाता है या फिर एशरिया एशरिशिया कोलाई भी बोलते हैं। इसको ई कोलाई के नाम से बना बोला जाता है, या फिर इसको ई का फुल फॉर्म हो गया एशरिशिया। तो ये हमारे मनुष्य की जितने भी होते हैं उनकी आंत में पाया जाने वाला जीवाणु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चींटियां व मक्खियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो चींटी में जो अम्ल पाया जाता है उसमें पाया जाता है फॉर्मिक अम्ल। नेक्स्ट है, हेमरेजिक डेंगू ज्वर किसके द्वारा फैलता है? तो जो डेंगू ज्वर होता है वो फैलता है एडिज एजिप्टी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों को नाम देने वाले विज्ञान क्या कहलाता है? तो जो नाम देने वाला विज्ञान है वह कहलाता है वर्गीकी, वर्गीकरण। नेक्स्ट है, मनुष्य शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? तो यह दीर्घ अस्थि होती है, जो लार्ज बोन्स होती है उनमें लसिका कोशिकाएं जो है वह बनती है। नेक्स्ट है, खाली चट्टानों पर उगने वाले लाइकेन को क्या कहा जाता है? तो जो चट्टानों पर उगने वाली लाइकेन है उसको कहा जाता है सेक्सीकोल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजों की प्रकृति किसमें उत्पन्न होती है?
आंसर हो जाएगा टेरिडोफाइट्स। नेक्स्ट है, निम्न में से नियत तापी प्राणी कौन सी होती है जिनका तापमान कांस्टेंट रहता है, वो कौन सी है? चमगादड़। नेक्स्ट है, हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो हमारी हृदय की धड़कन होती है उस वो नियंत्रित करने के लिए हम लोगों के लिए जो उत्तरदायी खनिज है, आवश्यक खनिज है, वह कौन सी है? पोटेशियम है। और हमारा हृदय की जो धड़कन होती है वो एक मिनट में बहत्तर बार धड़कती है और एक बार धड़कने के लिए उसको पॉइंट एट सेकेंड का समय लगता है। और इसी हृदय की धड़कन हमारी नियंत्रित रहे, नियंत्रित करने के लिए जो खनिज आवश्यक होता है हमारे शरीर को, वो होती है पोटेशियम। नेक्स्ट है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? सांप क्या करते हैं? अक्सर बिल बनाते हैं, सुरंग बनाते हैं, लेकिन एक ऐसा सांप होता है जो घोंसला बनाता है पक्षियों की तरह, वह कौन सा है? King cobra. नेक्स्ट है, पादपों में सबसे बड़ा शुक्राणु मिलता है किसमें? अनावृत बीजी में। पादपों की एक कैटेगरी है अनावृत बीजी, जिसमें बीज के ऊपर आवरण नहीं पाया जाता है, इसी को बोला जाता है अनावृत बीजी। और सबसे बड़ा शुक्राणु इन्हीं में पाया जाता है। क्वेश्चन है, अल्फा कैरोटीन प्रोटीन कहाँ उपस्थित रहता है? तो जो अल्फा कैरोटीन प्रोटीन है वो हमारी त्वचा में उपस्थित रहता है, त्वचा स्किन में उपस्थित रहता है। और आपसे पूछे कि बाल में कौन सी विटामिन उपस्थित रहती है,
तो उसमें भी कैरोटीन प्रोटीन पाया जाता है। साथ में जो हमारे नाखून होते हैं उसके ऊपर भी कैरोटीन प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट है, ऑक्टोपस क्या है? ऑक्टोपस एक होता है मृदु कवच। इसके जो ऑक्टोपस होते हैं उसकी बाहरी जो कवच होती है वो क्या होती है? सॉफ्ट होती है, मृदु कवची होती है। नेक्स्ट है, मानव के रक्त जमने में किस तत्व की भूमिका होती है? तो मानव के रक्त के जमने में जो कैल्शियम होती है उसकी आवश्यकता होती है। ये तो हो गई तत्व, एलिमेंट के बारे में पूछे तो। और आपसे पूछे थे कि कौन सी विटामिन के कारण मानव का रक्त जो जमता है वो होता है, तो वो होता है विटामिन के। तो दोनों को याद रखेंगे, विटामिन पूछेगा तो विटामिन के है और तत्व पूछेगा, एलिमेंट पूछेगा तो वो क्या हो जाएगा? कैल्शियम होगा। नेक्स्ट है, शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो जो इतने भी शैवाल होते हैं उनकी जो कोशिका भित्ति होती है वह बनी होती है सेल्यूलोज की। और जितने भी कवक होते हैं, कवकों की जो कोशिका भित्ति होती है वो बनी होती है काइटिन की या फिर हेमी सेलुलोज की। नेक्स्ट होता है मधुसूदनी अंतःस्राव क्या है? एक पेप्टाइड होता है एक। नेक्स्ट है, पादप रोगों के लिए सबसे पहले निम्न कवकनाश की खोज हुई थी। तो जितने भी जो पादप रोग हैं, पौधों में होने वाला रोग है, उसके लिए जो कवकनाश की खोज हुई थी तो सबसे पहले उसके लिए खोजा गया था वो चीज़ था बोर्डेक्स का मिश्रण, जो कि कवकनाश के रूप में उपयोग में लाते थे पेड़ पौधों के लिए। नेक्स्ट है, अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो हमारी जो छोटी आंत होती है वहाँ पे पाचन की क्रिया संपूर्ण होती है। सबसे अधिक पाचन की क्रिया संपूर्ण होती है छोटी आंत में, और यहीं पर पाचन की क्रिया संपूर्ण होती है तो जितने भी पाचक तत्व होते हैं वो छोटी आंत में ही रहता है, तो यहीं से अधिकतम पोषक तत्व रक्त के द्वारा लिए जाते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर में पाचक का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो पाचन का अधिकांश जो प्रोसेस होता है, अधिकांश भाग वह छोटी आंत में कंप्लीट होती है, इसीलिए जितने भी जो पोषक तत्व हैं, न्यूट्रिशन है, वो यहीं पर मौजूद होते हैं। तो रक्त क्या करता है, यहीं से पोषक तत्व को लेता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित श्वान उपजातियों में कौन भौंकने में असमर्थ है? तो वह जो होता है डिंगो, या भौंकने में असमर्थ होता है। नेक्स्ट है, एचआईवी द्वारा होने वाला रोग क्या है? एचआईवी ये होता है आतशक, इसके द्वारा एचआईवी जो होता है आतशक द्वारा होने वाला रोग होता है। और एड्स एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम इसका फुल फॉर्म होता है। और ये एचआईवी जो होता है एक विषाणु से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो विटामिन ए होता है वो हमारे शरीर में कहाँ पर स्टोर रहता है, कहाँ पर संचित रहता है? तो ये जो होता है हमारे शरीर के लीवर, जो हमारी शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत, लीवर में ही विटामिन ए क्या रहता है, स्टोर रहता है। और यकृत में ही हमने पढ़ा था कि जो कार्बोहाइड्रेट है वो किस फॉर्म में स्टोर रहता है, ग्लाइकोजन के फॉर्म में। जो हम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, खाते हैं, तो वो क्या करता है, यकृत एक्स्ट्रा कार्बोहाइड्रेट को जमा करके रख लेता है और किस फॉर्म में रखता है, ग्लाइकोजन के फॉर्म में। जब हमारे शरीर को ग्लूकोज या शर्करा की आवश्यकता रहती है तब यही यकृत क्या करता है, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में चेंज करके देता है, ठीक। और जो पित्त होता है उस वो भी कहाँ पर बनता है, यकृत में ही बनता है। और स्टोर कहाँ पर होता है, पित्ताशय में जा कर के वो स्टोर होता है। और हमारा हृदय जो है वह एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है और एक बार धड़कने के लिए उसको ज़ीरो पॉइंट एट सेकेंड का समय लगता है। और जितने भी विषैली पदार्थ होती हैं, टॉक्सिक चीज़ें जो हम लोग खा लेते हैं, उसका चूषक करता है कौन, यकृत और लीवर।
नेक्स्ट है, अफीम पोस्ता पौधे को किस भाग से प्राप्त होता है? तो जो अफीम पोस्ता है वो पौधे के किस भाग से प्राप्त होते हैं? अधपके जो फल होते हैं उन्हीं से प्राप्त किया जाता है अफीम। नेक्स्ट है, गोल्डन धान में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी चीज़ें होती है? तो जो गोल्डन राइस होती है, गोल्डन धान होता है, उसमें सबसे अधिक मात्रा में जो विटामिन पाया जाता है वो होता है विटामिन ए। विटामिन ए का जो रासायनिक नाम होता है वो क्या होता है? रेटिनॉल। रेटिनॉल इसका क्या है? रासायनिक नाम है। और विटामिन ए की कमी से जो रोग होता है वो रोग होता है रतौंधी या फिर नाइट ब्लाइंडनेस रोग भी इससे होता है। नेक्स्ट है, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने नापा था? तो जो प्रकाश की वेग है उसकी गणना सबसे पहले की थी रोमर ने। प्रकाश की जो चाल होती है, वेग होती है, वो कितनी होती है? तीन गुणी दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड। और ये इतना होता है और करके किसने बताया था? रोमर ने बताया था। नेक्स्ट है, आलू में मोज़ेक रोग का कारक तत्व कौन सा है? तो आलू में जो मोज़ेक रोग होता है वो क्या होता है? विषाणु के द्वारा होने वाला रोग है। आलू में एक और रोग होता है अर्ली ब्लाइट करके, वो भी आलू में होने वाला रोग है। नेक्स्ट है, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है। तो जो हाइड्रोफोबिया होता है वह भी विषाणु से होने वाला रोग है। और हाइड्रोफोबिया किन लोगों को होता है? रेबीज के कारण होता है। जिन लोगों को रेबीज की बीमारी होती है उनको हाइड्रोफोबिया होता है। फोबिया मतलब होता है डर और हाइड्रो मतलब वाटर। वाटर से डर को ही बोला जाता है हाइड्रोफोबिया, जो कि रेबीज के कारण होता है। और रेबीज किस कारण होता है? कुत्ते के काटने से होता है रेबीज। रेबीज के टीके की खोज किसके द्वारा किया गया था? लुइस पास्चर के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंगोरा ऊन प्राप्त की जाती है किससे? तो जो अंगोरा ऊन है वह प्राप्त किया जाता है शशक अथवा बकरे की एक प्रजाति से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में कौन सी फसल सहायक होती है? तो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने के लिए फली या बीज लगाया जाता है। नेक्स्ट है, सामान्यतः रक्त ग्लूकोज का स्तर किससे व्यक्त किया जाता है? तो हमारे शरीर में जो रक्त ग्लूकोज है उसका स्तर किससे व्यक्त किया जाता है? मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर के। नेक्स्ट है, टिक्का रोग किसमें होता है? तो जो टिक्का रोग होता है वह मूंगफली में होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोल्डर किस धातु का मिश्रण है? तो जो सोल्डर है वह कौन-कौन सी धातु का मिश्रण है? कॉपर और जिंक, जिसका उपयोग सोल्डरिंग करने में हम लोग करते हैं, उसमें कौन-कौन सी धातु होती है? कॉपर और जिंक होती है। नेक्स्ट है, पाओ क्रिस्टेसस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो हमारी जो मोर है इसका जो वैज्ञानिक नाम है वह है पावो क्रिस्टेसस।
नेक्स्ट है, रेखीय संवेग संरक्षण किसके लिए काम आता है? तो न्यूटन का द्वितीय नियम ये रेखिक संवेग संरक्षण के नियम पर काम आता है। नेक्स्ट है, एजोला क्या है? एक जलीय फर्न है। हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? जो हार्मोन शब्द है उसको नाम दिया था बेलिस एवं स्टार्लिंग ने। और हमने और पढ़ा था एक चीज, जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले नाम किसने लिया था? अरस्तु ने। नेक्स्ट है, सभी जीव अपनी प्रारंभिक अवस्था में एक कोशिकीय होते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी कोशिका है? युग्मनज। सबसे अधिक क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं? सबसे अधिक जो क्रोमोसोम पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं टेरिडोफाइट्स में। स्त्रियों में कौन सा हार्मोन स्टेरॉइड नहीं है? तो जो रिलैक्सेशन हार्मोन है ये स्टेरॉइड हार्मोन नहीं है। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक पशुधन किस राज्य में पाया जाता है? तो सबसे अधिक पशु पाए जाते हैं यूपी में, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खारे नमकीन जल में कौन सा पेड़ उग सकता है? तो खारा नमकीन जो जल होता है मैंग्रोव पेड़ जो है वो उग सकते हैं। ये दलदली जगह में भी उगते हैं मैंग्रोव।
क्वेश्चन है, मनुष्य और चूहों की कायिक कोशिकाओं का संलयन सबसे पहले किसने दर्शाया था? आंसर है एच हैरिस ने। मनुष्य और चूहों की कायिक कोशिकाओं का जो संलयन है सबसे पहले उसको दर्शाया था एच हैरिस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की कोशिकाओं में पाए जाने वाले गुणसूत्र जोड़ों की संख्या कितनी है? तो अभी हमसे पूछा है जोड़ों, तो हम क्या बताएंगे? 23। और टोटल कितने होते हैं? 46 गुणसूत्र होते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? तो जो तपेदिक होता है, जिसको कि टीबी बोला जाता है, ट्यूबरकुलोसिस, ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। और टीबी के लिए ही एक टीका दिया जाता है, बीसीजी का टीका, जिसमें फुल फॉर्म पूछा जाता है बैसिलस कॉलमेट ग्यूरिन। नेक्स्ट है, जीरोप्थेल्मिया आहार में किस कमी से होता है? तो अगर हमारे भोजन में विटामिन ए की कमी हो जाए तो उससे जीरोप्थेल्मिया भी होता है और साथ में रतौंधी रोग भी होता है, नाइट ब्लाइंडनेस। विटामिन ए का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है रेटिनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? तो ऐसा कौन सा शैवाल है जिससे आयोडीन प्राप्त होता है? लैमिनेरिया। लैमिनेरिया ऐसा शैवाल है जिससे आयोडीन प्राप्त किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाता है? तो कवकों के अध्ययन को हम कहते हैं माइकोलॉजी। वहीं पर शैवाल के अध्ययन का पूछे तो शैवालों का अध्ययन कहलाता है फाइकोलॉजी। फ्रूट्स के अध्ययन पूछे तो फ्रूट्स के अध्ययन को बोला जाता है पोमोलॉजी। नेक्स्ट है, पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? तो जो पेंगुइन चिड़िया है वो पाई जाती है अंटार्कटिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त शुद्ध करने वाला जो अंग है वह कौन सा है? तो वृक्क। ये क्या होता है, यहाँ पर रक्त जो होता है वो शुद्ध होता है। डायलिसिस की जो प्रक्रिया होती है वो भी किडनी में ही होती है, वृक्क में ही होती है। और हमारे शरीर में जो मूत्र और रक्त अलग होते हैं जहाँ पर, वो कहाँ पर होती है? वृक्क में ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र कहाँ है? देहरादून में है। देहरादून में वन अनुसंधान केंद्र भी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? तो हमें पता है टायलिन नामक जो एंजाइम है वो पाया जाता है हमारी लार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार में किसकी जीव संख्या सर्वाधिक है? तो कौन सी जीव संख्या सबसे अधिक है? मछली की संख्या सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें रक्त नहीं होता है किंतु वह श्वसन करता है? तो हाइड्रा एक ऐसा जीव है जिसमें रक्त नहीं होता है लेकिन वो क्या करता है? श्वसन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने का श्रेय किसको जाता है? तो जो पारिस्थितिकी शब्द है उसको सबसे पहले प्रतिपादित किया था रिटर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन का पाचन किस प्रक्रिया की अभिक्रिया है? तो हमारे भोजन का जो पाचन होता है वह उपचयन की प्रक्रिया होती है। नेक्स्ट है, सभी कवक क्या होते हैं? सदैव विवि विविध पोषी होते हैं। जो कवक होते हैं हमेशा विविध पोषी होते हैं और जो कवकों का अध्ययन होता है उसको कहा जाता है माइकोलॉजी। नेक्स्ट है, जीव विज्ञान के जनक के नाम से किसे जाना जाता है? तो जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है एरिस्टोटल अरस्तु को। नेक्स्ट है, ऊष्मागति का प्रथम नियम अवधारणा की पुष्टि कौन करता है? तो ऊष्मागतिकी की प्रथम नियम जो है वह कहलाती ऊर्जा संरक्षण का नियम। ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या होता है? ऊर्जा ना तो उत्पन्न होती और ना ही नष्ट होती है, बस उसका क्या होता है, एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण हो जाता है।
नेक्स्ट है, क्यों शीतकाल की तुलना में ग्रीष्मकाल में अधिक मछलियां मरती हैं? तो शीतकाल की अपेक्षा गर्मी के महीने में मछली अधिक क्यों मरती है? ऑक्सीजन के अपक्षय के कारण, ऑक्सीजन की कमी के कारण। नेक्स्ट है, मुर्गियों की सबसे खतरनाक जो बीमारी होती है वह कौन सी होती है? तो मुर्गियों में एक बीमारी होती है उसका नाम है रानीखेत, जो उनके लिए बहुत ही खतरनाक होता है। और मूंगफली में जो रोग पाया जाता है वो क्या होता है? टिक्का रोग। नेक्स्ट है, रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? तो हमारी जो रक्तदाब होती है, रक्तचाप होती है, ब्लड प्रेशर होती है, उसका नियंत्रण कौन करता है? अधिवृक्क करता है एड्रिनल ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो जो फाइकोलॉजी होती है उसमें हम शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहते हैं। साथ में एक और चीज़ याद रखेंगे, कवकों के अध्ययन को क्या बोलते हैं? कवकों के अध्ययन को बोला जाता है माइकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेनाइट, ग्रेफाइल और बेसाल्ट में से कौन सी रूपांतरित चट्टानें हैं? तो जो रूपांतरित चट्टान है वो क्या है? ग्रेनाइट। रूपांतरित चट्टान ऐसे चट्टान को कहा जाता है जो किसी एक चट्टान से रूपांतरित होकर नया बनता है। जैसे आग्नेय चट्टान होते हैं, अवसादी चट्टान होते हैं, तो आग्नेय से जो दूसरा चट्टान बनता है वो उसको कहा जाता है, तो उसी को रूपांतरित चट्टान बोला जाता है। तो ग्रेनाइट भी एक रूपांतरित चट्टानें हैं। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा कोशिका श्वसन क्रिया से संबंधित है? तो किन में अपना एक श्वसन क्रिया पाया जाता है, श्वसन अंग पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट है, वनस्पति विज्ञान के जनक को किस नाम से जाना जाता है? तो वनस्पति विज्ञान के जनक हैं थियोफ्रेस्टस। और हमारे जीव विज्ञान के जनक कौन है? अरिस्टोटल। नेक्स्ट है, मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र कौन सा है? तो सेरिब्रम। हमारे मस्तिष्क में पाया जाता है सेरिब्रम, जो बुद्धि एवं चतुराई या इंटेलिजेंसी के लिए जाना जाता है और ये हमारे मस्तिष्क के अग्रभाग में पाया जाता है। अग्र मस्तिष्क का एक टाइप है सेरिब्रम। सेरिब्रम हमारे मस्तिष्क में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, सबसे ज़्यादा हिस्सा सेरिब्रम का ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे में गैसों के आदान प्रदान के लिए क्या रहते हैं? तो पौधों में गैसों का आदान प्रदान हो इसके लिए उसमें क्या पाया जाता है? रंध्र पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वर्गीकरण की आधारीय इकाई जो होती है वो क्या होती है? तो वर्गीकरण जो होता है उसकी जो बेसिक यूनिट होती है वो क्या होती है? वो होती है स्पीसीज।
स्पीसीज के आधार पर वर्गीकरण किया जाता है और सबसे छोटी आधारीय इकाई होती है ये। निम्नलिखित में से किसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो एजोला, एजोला को क्या किया जाता है? जैव उर्वरक के रूप में उपयोग में लाया जाता है। सार्स, सार्स क्या है? सार्स जो होता है एक विषाणु से होने वाला रोग है। इसमें भी सांस संबंधी जो बीमारियां होती है वो होती है। क्वेश्चन है, पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पुष्पों के अध्ययन को हम कहते हैं एंथोलॉजी। फ्लावर्स जो होते हैं उनकी स्टडी को कहा जाता है एंथोलॉजी। और वहीं आपसे पूछे फ्रूट्स या फिर फलों का अध्ययन को क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रिपीट हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट है, वाष्प भट्टी में किससे आयरन ऑक्साइड उपचयित होता है? तो जो आयरन ऑक्साइड उपचयित होता है वो किससे होता है? कार्बन से। नेक्स्ट है, प्रदूषण के कुछ विश्वसनीय सूचक। जो प्रदूषण होते हैं उसके लिए सूचक कहे जाते हैं लाइकेन तथा मॉस। जहाँ पे प्रदूषण अधिक होने लगती है वहाँ से लाइकेन जो है वो गायब होने लगते हैं, तो वहाँ पर पता चल जाता है कि यहाँ पर प्रदूषण बढ़ रहा है। तो ये प्रदूषण के एक तरीके से सूचक का काम करते हैं। नेक्स्ट है, पेसमेकर का संबंध किससे है? पेसमेकर का संबंध है हार्ट से। आर्टिफिशियल जो होता है वो होता है पेसमेकर, और हृदय की जो गति होती है उसको नियंत्रित करने के लिए पेसमेकर का उपयोग किया जाता है। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए एक तत्व का भी उपयोग किया जाता है, वो तत्व कौन सा है? पोटेशियम तत्व है। नेक्स्ट है, पशुधन में सबसे ज़्यादा बच्चे देने वाली जो नस्ल है वह कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा नस्ल देने वाली जो है वह कौन सी है? शुकर। सबसे ज़्यादा बच्चे देने वाली नस्ल है शुकर। नेक्स्ट है, एजोला बहुधा जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसका सहचारी है नील हरित शैवाल। एजोला को हम जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो गति प्रेरक हो गई, पेसमेकर हो गई, ये सब किससे संबंधित है? हृदय से संबंधित है। हमारी हृदय की जो धड़कन होती है वो एक मिनट में बहत्तर बार धड़कती है और एक बार धड़कने के लिए कितना समय लेती है? पॉइंट एट सेकेंड का समय लेती है। आपसे पूछे कि कार्बोहाइड्रेट जो है हमारे शरीर में ग्लाइकोजन के फॉर्म में कहाँ पर संचित रहती है? तो वही हार्ट में ही, सॉरी हार्ट में नहीं, लीवर में जो संचित रहती है, ठीक है। और जो पित्त होती है वो कहाँ पर बनती है? लीवर में बनती है। और स्टोर कहाँ पर होती है? पित्ताशय में स्टोर होती है। तो गति प्रेरक और पेसमेकर किससे संबंधित हो जाएगी? हृदय से संबंधित हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ जो डिसीज होती है वह किसके कारण होती है? तो वो विषाणु के कारण होती है।
नेक्स्ट है, वायुमंडल में सामान्यतः कार्बन डाइऑक्साइड कितना पाया जाता है? तो वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है वो कितना पाया जाता है? पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट। और जब हम सांस छोड़ते हैं तो उसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा रहती है वो कितनी रहती है? चार प्रतिशत होती है। जब हम छोड़ते हैं उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की प्रतिशत मात्रा बढ़ जाती है, लगभग कितनी रहती है? चार प्रतिशत रहती है। लेकिन हमारे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड कितनी रहती है? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट रहती है। क्वेश्चन है, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित किसके कारण रहती है? तो रक्त में हमारे ग्लूकोज की जो मात्रा रहती है वह नियंत्रित किसके कारण होती है? इंसुलिन के कारण नियंत्रित रहती है। इंसुलिन जो होती है हमारे शरीर में रक्त ग्लूकोज की जो मात्रा रहती है उसको नियंत्रित करती है। इंसुलिन का स्थान कहाँ पर होता है? तो हमारी जो अग्नाशय है उसकी बीटा सेल में इंसुलिन पाया जाता है। नेक्स्ट है, वॉशिंग सोडा, धोने का सोडा क्या है? ये गलत दिया हुआ है। वॉशिंग सोडा जो धोने का सोडा होता है वो क्या होता है? सोडियम कार्बोनेट होता है, N A two C O three. और आपसे पूछे सोडियम बाइकार्बोनेट खाने का सोडा है तो N A H C O three. और ये सोडियम क्लोराइड जो होता है साधारण नमक का फॉर्मूला होता है सोडियम क्लोराइड। अभी हमसे पूछा है वॉशिंग सोडा तो सोडियम बाइकार्बोनेट लगाएंगे। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और पॉजिट्रॉन, इनमें से सबसे बड़ा जो कण है वह कौन सा है? तो इनमें से सबसे बड़ा है वो है इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज रहता है? नेगेटिव चार्ज रहता है। इसमें इलेक्ट्रॉन में जो आवेश की मात्रा रहती है वो कितनी होती है? One point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम होती है। नेक्स्ट है, किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? तो पौधे में जो ऑक्सीजन बाहर के वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है वह क्रिया क्या कहलाती है? वह अभिक्रिया कहलाती है विसरण। विसरण के द्वारा बाहर की जो हवा रहती है पेड़ पौधों की कोशिकाओं में पहुंचती है। नेक्स्ट है, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो जो बॉटनी शब्द है उसकी उत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द से हुई है। और वनस्पति विज्ञान के जो जनक कहे जाते हैं वो कौन है? थियोफ्रेस्टस। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो मानव शरीर की जो सबसे लंबी हड्डी होती है वह होती है फीमर। कहाँ पर पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है। सबसे छोटी हड्डी के बारे में पूछे तो स्टेपिस है जो कहाँ पर पाई जाती है? हमारी कान में पाई जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन पौधे पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते क्या कहलाते हैं? बीज तो बनते हैं लेकिन फूल नहीं बनते, वो क्या कहलाते हैं? अनावृत बीजी कहलाते हैं। और अनावृत बीजी ऐसा होता है कि जिसके बीज होते हैं उस पर आवरण नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है, वृक्षों की छालों पर उगने वाले कवकों को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है कार्टिकोल्स। वृक्षों की जो छाल पर उगने वाले कवक होते हैं, जैसे आप लोग देखिए ग्रीन ग्रीन कवक उग जाते हैं वृक्ष की छाल पर, तो उसको कार्टिकोल्स कहा जाता है। नेक्स्ट है, मादा जनन पथ में पहुंचने के पश्चात मानव शुक्राणु अपनी निषेचन क्षमता सुरक्षित कितने देर तक रखते हैं? तो 90 मिनट तक जो शुक्राणु रहते हैं वो मादा जनन के निषेचन जहाँ पर होती है वहाँ पर रहते हैं। कितने मिनट तक? 90 मिनट तक। नेक्स्ट है, किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? तो बैक्टीरिया के कारण जो होता है हमारी दूध खट्टी होती है। और कौन सी बैक्टीरिया? लैक्टोबैसिलस लैक्टाई होता है जो दूध को खट्टा कर देता है। और खट्टे दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। इसकी जो पीएच वैल्यू होती है वो लगभग 6.8 के आसपास होती है। अब 6.87 से कम है इसलिए थोड़ा खट्टा होता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणुओं की साधारण आकृति कैसी होती है? तो जो जीवाणु होते हैं उनकी साधारण आकृति होती है छड़ रूप में, छड़ के समान होती है। नेक्स्ट है, शीत रक्तीय प्राणी कौन सा है? इसमें ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? तो अमीबा में जो कूटपाद बने होते हैं उसके द्वारा भोजन का अंतर्ग्रहण होता है। जैसे इसकी संरचना इस तरीके से होती है, तो ये क्या करता है, जैसे यहाँ पर भोजन है तो धीरे धीरे क्या करता है, इसको अपने ऊपर ले लेता है, तो इसी को कूटपाद कहा जाता है। नेक्स्ट है, जीवाणु की खोज सबसे पहले किसने की थी? जीवाणु की खोज सबसे पहले लुएन हॉक ने की थी। एंटोनी लुएन हॉक के द्वारा जीवाणु की खोज की गई थी। और आपसे पूछे कि विषाणु की खोज सबसे पहले किसने की थी, तो इवानोव्स्की ने विषाणु की खोज की थी। नेक्स्ट है, रजोनिवृत्ति साधारणतः निम्न आयु में होती है। तो रजोनिवृत्ति उसको कहा जाता है जैसे फीमेल्स में जो मासिक धर्म होता है, पीरियड्स जो आती हैं वो खत्म कब होता है, उसी को कहा जाता है रजोनिवृत्ति। तो 45 से 50 वर्ष के बाद वो खत्म होता है और जो खत्म होता है उसी को कहा जाता है रजोनिवृत्ति। नेक्स्ट है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है तथा छोड़ता है वह क्या है? तो वह है श्वासोच्छ्वास।
नेक्स्ट है, विषाणु वृद्धि करता है किसमें? तो जो वायरस होते हैं वो कहाँ पर वृद्धि करते हैं? पानी में, पानी में ये ग्रो करते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय पशु पशु चिकित्सा अनुसंधान कहाँ स्थित है? तो पशु चिकित्सा अनुसंधान जो है वह बरेली में स्थित है। नेक्स्ट है, बरेली कहाँ पर है? यूपी में स्थित है, ठीक है। नई कोशिकाओं के बनने से संबंधित मुख्य ऊतक, तो नई कोशिकाएं किसके द्वारा बनती है? विभाज्योतक के द्वारा। विभाज्योतक के द्वारा नई ऊतकों का निर्माण होता है। नेक्स्ट है, मानव कलाई में नाड़ी स्पंदन करती है उसी दर पर जिस दर पर हमारी हृदय करती है। तो अक्सर हम जब बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर हमारी कलाई की जो नाड़ी होती है उसको चेक करते हैं। वो किसको दर्शाता है कि हमारे हृदय की जो धड़कन होती है सेम उसी दर से हमारी कलाई में जो नाड़ी होती है वह भी चलती है। तो इसीलिए डॉक्टर जो है वो कलाई को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीयूष ग्रंथि हमारे शरीर में किस स्थान पर पाए जाते हैं? तो इसका लोकेशन पूछा है। तो जो पीयूष ग्रंथि होती है वो हमारे शरीर के मस्तिष्क के आधार में पाई जाती है। आधार मतलब नीचे साइड में। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस भाग में पायरिया रोग लगता है? तो जो पायरिया रोग लगता है वो हमारे दांत और मसूड़े में लगता है, जिसमें ब्लड आता है, ठीक, उसी को कहा जाता है पायरिया रोग। नेक्स्ट है, जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियां मर जाती है, क्यों? क्योंकि जो मछलियां होती है वो गिल्स से सांस लेती हैं और सिर्फ पानी में ही गिल से वो सांस ले सकती हैं, वो बाहर नहीं ले सकती, इसलिए वो सांस नहीं ले पाती हैं जल से बाहर निकालने पर। नेक्स्ट है, मानव शरीर में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन सा है? Calcium oxalate. Calcium oxalate हमारे शरीर में पाया जाने वाला यौगिक है। यौगिक किसे बोला जाता है? देखिए, यौगिक का डेफिनेशन होता है दो या दो से अधिक तत्वों को आपस में एक निश्चित अनुपात में मिलाने पर जो चीज़ बनता है उसको कहा जाता है यौगिक। आप बेसिकली याद रखिए कि जितने भी केमिस्ट्री के आपको फॉर्मूला याद हैं वो सब यौगिक हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड एग्जाम्पल जैसे बताती हूँ, कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग इस तरीके से लिखते हैं। क्या मैं कार्बन ऑक्साइड को इस तरीके से लिख सकती हूँ? नहीं लिख सकती। तो एक निश्चित अनुपात में ही, जैसे कार्बन का एक अनुपात और ऑक्सीजन का दो अनुपात, इस निश्चित अनुपात में ही मिलाऊंगी तभी मेरा कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। तो इसलिए जितने भी हमें केमिस्ट्री के फॉर्मूला याद हैं वो सब क्या हैं? यौगिक हैं। नेक्स्ट है, शरीर का सर्वाधिक प्रबल अस्थि कौन सा है? प्रबल अस्थि पूछ रहा है मतलब सबसे दृढ़ या सबसे कठोर। तो हमारी जो सबसे कठोर हड्डी होती है वो कौन सी होती है? जबड़े की हड्डी होती है।
और आपसे पूछे कि हमारे शरीर का सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है, तो वो भी हमारे दांत में जो इनेमिल है, ऊपरी भाग जो वाइट कलर का दिखता है हमारा दांत, तो वो ऊपरी भाग में इनेमिल रहता है, वो सबसे कठोर पदार्थ है हमारे शरीर की। और सबसे कठोर अस्थि बोलेगा, हड्डी बोलेगा तो वो कौन सी है? हमारे जबड़े की, जौ की हड्डी होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस युग्म की बीमारियों का कारण विषाणु है? तो विषाणु से पोलियो भी विषाणु से होने वाला रोग है, बर्ड फ्लू भी विषाणु से होने वाला रोग है। नेक्स्ट है, वयस्क मानव ढांचा कितनी हड्डियों पर आधारित है? बेसिकली पूछ रहा है कि जो वयस्क रहते हैं उनमें कितनी हड्डियां पाई जाती है, तो कितनी हड्डियां पाई जाती है? 206 हड्डी पाई जाती है वयस्कों में। और जो शिशु होते हैं उनमें कितनी पाई जाती है? लगभग 300 के आसपास पाई जाती है। नेक्स्ट है, रक्त समूह की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? जो हमारे ब्लड ग्रुप हैं उसकी खोज किसके द्वारा किया गया था? कार्ल लैंडस्टेनर के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, मेंढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो जो मेंढक होते हैं वो एम्फीबियंस की कैटेगरी में आते हैं और इसमें 3 कक्ष होते हैं इनके हार्ट में। और मानव में कितने होते हैं? 4 होते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो जो भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण है उसका मुख्यालय है कोलकाता में। कोलकाता किस स्टेट में आता है? वेस्ट बंगाल में आता है। नेक्स्ट है, गन्ना, चुकंदर, मटर, चना, अरहर, फ्रेंच बीन, ये सब किससे संबंधित हैं? ये तीनों ही पादप के कुल से संबंधित हैं, पादपों में आते हैं। पादप में जितने भी पेड़ पौधे होते हैं वो सब आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति संवर्धन से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा को कहते हैं। तो वनस्पति संवर्धन से जो संबंधित विज्ञान की शाखा है उसको हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। नेक्स्ट है, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका क्या परिणाम है? तो हीमोफीलिया होता क्या है? ये रक्त का नहीं जमना। जब हमारी, जैसे कि हमें जब कोई चोट लग जाती है तो रक्त का बहाव होता ही रहता है, वो जमता नहीं है, तो उसी को कहा जाता है हीमोफीलिया। और ये एक प्रकार की अनुवांशिक रोग है, अनुवांशिक डिसीज है, यानी कि फैमिली में अगर एक बार किसी को हो जाए तो चांसेस हैं कि वो अपनी फैमिली में आगे बढ़ती है, ठीक। और रक्त को जमाने के लिए जो विटामिन उपयोग होती है, रक्त का थक्का जमाने में सहायक विटामिन है, वह कौन सी है? विटामिन के। और रक्त का थक्का जमाने के लिए जो आवश्यक तत्व होता है वो कौन सा होता है? कैल्शियम। तो ये सारी बातें याद रखनी है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में आयरिस का कार्य क्या होता है? हमारे शरीर में आयरिस लगी होती है, उसका काम क्या होता है? पुतली के कार्य को नियंत्रित करता है।
जो पुतली रह लगी हुई थी पीपल्स हमारी आँख को, उसको कार्य को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका वाहक कौन होता है, यानी कि उसको बीमारी को आगे फैमिली में बढ़ाता कौन है? तो स्त्री और पुरुष दोनों के द्वारा ये फैल सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? तो जो विषाणु के कारण चेचक होता है वो विषाणु के द्वारा होने वाला रोग है। और चेचक के टीके की खोज किसके द्वारा किया गया था? एडवर्ड जेनर के द्वारा चेचक के टीके की खोज की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? मूलांकुर से विकसित होने वाली जो जड़ें होती है वो कहलाती है मूसला जड़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइपरमेट्रोपिया बीमारी किसके कारण होती है? तो हाइपरमेट्रोपिया जो बीमारी होती है वो दूरदृष्टि दोष के कारण होती है। दूरदृष्टि दोष में व्यक्ति पास की वस्तु को नहीं देख सकता, ठीक है, जिसमें व्यक्ति पास की वस्तु को नहीं देख सकता उसे ही कहा जाता है दूरदृष्टि दोष। और दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए आदमी को कौन से लेंस से बना हुआ चश्मा पहनना चाहिए? तो उत्तल लेंस से बना चश्मा आदमी को पहनना चाहिए। और इस रोग को हाइपरमेट्रोपिया भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रक्त समूह के व्यक्तियों को सार्वभौमिक दाता या फिर यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? तो ओ ब्लड ग्रुप वाले को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है क्योंकि ये सभी को ब्लड दे सकते हैं। और सर्वग्राही यूनिवर्सल एक्सेप्टर किसको बोला जाता है? ए बी ब्लड ग्रुप वाले को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांत की बीमारी निम्नलिखित में से किस प्रकार की होती है? तो दांत की बीमारी होती है वो फंगल के कारण होने वाली बीमारी होती है। नेक्स्ट है, मेंडल के अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? जो मेंडल ने अनुवांशिकता का सिद्धांत दिया था वो लैंगिक जनन पर आधारित है। नेक्स्ट है, हड्डियों एवं दांतों में मुख्य रूप से कौन सा रसायन होता है? तो कैल्शियम पाया जाता है मुख्य रूप से हमारी हड्डी और दांतों में। नेक्स्ट है, शरीर का तापमान कहाँ नियंत्रित होता है? तो हमारे जो शरीर का तापमान है वो कहाँ पर नियंत्रित होता है? हाइपोथैलेमस में। हाइपोथैलेमस किसका भाग होता है? हमारे मस्तिष्क का भाग होता है, अग्र मस्तिष्क का भाग है। नेक्स्ट है, हृदय की मरमर का कारण क्या है? कपाट में लीक होना। कपाट मतलब वॉल्व में लीक होना ही हृदय की मरमर का कारण है। नेक्स्ट है, मरमर की साउंड आती है उसमें एक्चुअली। शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टी क्या है? आर्थोप्लास्टी किसको कहा जाता है? कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन करना आर्थोप्लास्टी कहलाता है। नेक्स्ट है, विटामिन डी के सृजन में क्या पाया जाता है? विटामिन डी के सृजन में पाया जाता है, विटामिन डी में कैल्सीफेरॉल पाया जाता है।
नेक्स्ट है, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो हमारी जो यकृत है, लीवर है, वो प्रभावित होती है एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन से, यानी कि टॉक्सिक जो होती है वो यहाँ पर चूषक होता है, इसमें यकृत में, लीवर में, वो टॉक्सिक को क्या करता है, नियंत्रित कर लेता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे प्रकाश संश्लेषी अंग कहते हैं? तो पत्तियों को कहते हैं, पौधे में जो पत्ती होती है यही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। कौन सा रोग जीवाणु से होता है? तो इक की लाल धारी कोई रोग है, ये जो होता है जीवाणु से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरा क्या है? हीरा शुद्ध कार्बन का क्रिस्टलीय अपर रूप होता है, ये कार्बन का ही एक अपर रूप है, शुद्ध कार्बन का क्रिस्टलीय रूप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? तो पौधे का कौन सा भाग फूल ग्रहण करने के लिए उद्दीपन है? तो पर्ण भाग। नेक्स्ट है, डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? तो डेंड्रोलॉजी जो है इसका संबंध झाड़ियों के अध्ययन को कहा जाता है। नेक्स्ट है, योग्यतम की उत्तरजीविता का प्रतिपादन किसने किया था? तो योग्यतम की उत्तरजीविता का प्रतिपादन किया था डार्विन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? तो मुख्य रूप कौन सा है? सुक्रोज। सुक्रोज खाद्य पदार्थ होते हैं जो पौधे में होते हैं खाद्य पदार्थ के लिए। नेक्स्ट है, फलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? फलों के अध्ययन को पोमोलॉजी कहा जाता है। मुर्गी के अंडे में कार्बोहाइड्रेट कितनी होती है? तो मुर्गी के अंडे में कोई भी कार्बोहाइड्रेट नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है, भ्रूण किससे बनता है? तो भ्रूण जो बनता है वो बीज से बनता है। नेक्स्ट है, नियत तापी प्राणी कौन सा होता है? तो जो चमगादड़ है ये भी नियत तापी प्राणी होते हैं, हम मानव भी नियत तापी प्राणी में आते हैं। नेक्स्ट है, फलों के रसों को सुरक्षित रखने के लिए किस एसिड का प्रयोग करते हैं? तो जितने भी फल होते हैं उनके जो जूस होते हैं उनको सुरक्षित रखने के लिए फॉर्मिक एसिड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में उपयोगी हाइपो रासायनिक रूप से क्या है? ये रासायनिक रूप से सोडियम थायोसल्फेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पादप रोग विषाणु द्वारा होता है? तो इसमें तो ऑप्शन नहीं दिया है। नेक्स्ट चलते हैं, इन्फ्लुएंजा रोग होता है किससे? तो इन्फ्लुएंजा जो रोग है वो विषाणु से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथलीट फुट नामक जो बीमारी होती है वह किसके द्वारा होती है? एथलीट फुट जो बीमारी है वो कवक के कारण होने वाली रोग है। नेक्स्ट है, ऐसे मवेशी जिनमें गायों से ज़्यादा मात्रा में दूध मिलता है परंतु बैल बेकार भारवाही पशु है, वे हैं दुधारू नस्लें। इनमें दूध की मात्रा जो होती है वो नॉर्मल गायों से अधिक होती है।
नेक्स्ट है, वाट को किसमें प्रकट कर सकते हैं? जो हमारी शक्ति की यूनिट होती है वाट, पावर की यूनिट होती है वाट, उसको हम लोग जूल पर सेकेंड से भी डिनोट कर सकते हैं। ये होती है वाट को हम लोग जूल पर सेकेंड से भी डिनोट कर सकते हैं, जो किसकी यूनिट होती है? पावर की यूनिट होती है, शक्ति की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग कहाँ पर संपन्न होता है? तो जहाँ पर पाचन की क्रिया ज़्यादा संपन्न होती है वो कहाँ होती है? छोटी आंत में संपन्न होती है। इसलिए जो हमारी रक्त होती है, जो पोषक तत्वों को अवशोषित करती है, वो कहाँ से अवशोषित करती है? सबसे अधिक छोटी आंत से ही अवशोषित करती है। नेक्स्ट है, जीवाणुभोजी कौन होते हैं? जीवाणुभोजी कौन होते हैं? जीवाणु को संक्रमित करने वाले जो विषाणु होते हैं वो जीवाणुभोजी होते हैं। नेक्स्ट है, पौधे क्या उत्सर्जित करते हैं? तो पौधे जो होते हैं वो रात में कार्बन डाइऑक्साइड को उत्सर्जित करते हैं और दिन के समय में ऑक्सीजन। इसीलिए कहा जाता है कि रात में पेड़ पौधे के नीचे नहीं सोना चाहिए, क्योंकि वो क्या करते हैं, रात में कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। तो सबसे अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड हमें क्या मिलेगी? पौधे के नीचे मिलेगी, इसीलिए हमें रात में वहाँ नहीं सोना चाहिए। नेक्स्ट है, सूक्ष्म जीवाणुओं से प्राप्त वे तत्व कौन से हैं जिनका उपयोग सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किया जाता है? आंसर है प्रतिजैविक। सूक्ष्म जीवाणुओं से प्राप्त तत्व प्रतिजैविक हैं जो जिनका उपयोग सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किया जाता है।